नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आशा है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम भागवत गीता श्लोक के अर्थों पर चर्चा करेंगे। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। चतुर्थ अध्याय श्लोक सात। इस श्लोक का अर्थ है, हे भारत Arjun, जब जब धर्म ग्लानि यानी उसका लोप होता है और अधर्म में वृद्धि होती है, तब तब मैं srikrishna धर्म के अभ्युत्थान के लिए स्वयं की रचना करता हूँ, अर्थात अवतार लेता हूँ। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। चतुर्थ अध्याय श्लोक आठ। इस श्लोक का अर्थ है, सज्जन पुरुषों के कल्याण के लिए और दुष्कर्मियों के विनाश के लिए और धर्म की स्थापना के लिए मैं srikrishna युगों युगों से प्रत्येक युग में जन्म लेता आया हूँ। यद्यदाचरति श्रेष्ठस्तत्तदेवेतरो जन स यत् प्रमाणं कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। तृतीय अध्याय श्लोक इक्कीस। इस श्लोक का अर्थ है, श्रेष्ठ पुरुष जो जो आचरण यानी जो जो काम करते हैं, दूसरे मनुष्य आम इंसान भी वैसा ही आचरण वैसा ही काम करते हैं। वह श्रेष्ठ पुरुष जो प्रमाण या उदाहरण प्रस्तुत करता है, समस्त मानव समुदाय उसी का अनुसरण करने लग जाते हैं। डॉट नैन छिद्रंती शस्त्राणि नैन दहती पावक न चैन क्लेद्यन्त्यापो न शोष्यति मारुत। द्वितीय अध्याय श्लोक तेईस। इस श्लोक का अर्थ है, आत्मा को न शस्त्र काट सकते हैं, न आग उसे जला सकती है, न पानी उसे भिगो सकता है, न हवा उसे सुखा सकती है। यहाँ भगवान srikrishna ने आत्मा के अजरमर और शाश्वत होने की बात की है।